आप देख सकते हैं कि प्रधान मंत्री नरेद मुदी यहां पर पहुंच चुके हैं और उसके बाद अब मंच पे विराजमान है थोड़ी देर में उनका संबोधन के शुरू होगा पावगड़ पहारी से यह तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं नमर प्रार्थना करो विनंधि करो के साल माताजी नीच भी अने चादी ना सिरी अंत्र थी वड़ा प्रधान शिनू स्वागत करें मात की मानिय प्रधान मंतर शिनू स्वागत थे रहे हूँचे माताजी नीच भी स्री अंत्र स्री अंत्र प्रधान माताजी नू स्वरूप थे स्री अंत्र मानिय वड़ा प्रधान से नीच भी अरपन थे रहे हूँचे चादी नो स्री अंत्र थे अवे समागर ट्रस्टी मंदड जे पावागर नू ट्रस्टी मंदड थे पूल आर्थी अधर्णिय वड़ा ब्रदान स्रीनो सनमान कसे बदा जे ट्रस्टी उचे ए स्वागत माटे जुडाई ट्रस्टी आया मुख्य नहीं सुरंद्र काका ने जार्या जवाबदारी शौपाई अने माता जीना दर्शन कर्या एमने कयो लुक एक भगीरत संकल्प से ये पूरो करू त्या सुधी मात तुमने जीवतों राक जे अने आजे ये संकल्प परिपूर्ण थाई रहो छे ट्रस्टी मंदर द्वारा मानिये ब त्यार बाद गुजरातना लोक लाड़ी ला मुख्यमंत्री श्री भुपेंद्र भैविय अटिलनों स्वागत करवा माटे मानिय असोग भैपंडिया ट्रस्टी कम मंत्री ने विनंति करी साल अने माता जीनी छभी द्वारा मानिय श्री मुख्यमंत्री जीनों स्वागत कर से त्यार बची कैबिनेट मंत्री यात्रदाम विकास वोर्णों जैमने वालों छेवा पुर्णेश भाई मोधी नूपाण है यां स्वागत करवाम आउसे मैं कहुँने के आजनों जे दिवस से अनी ताशीर लग से कारंके उम्बरावारी माता अने डूंगरावारी मा आजे अधर्णिय वड़ा प्रतान स्रिना मात्रुष्री सतायू वर्ष्मा प्रवेश करी रहाँ छे अने अत्यार डूंगरावारी माना असिरवाद एमने लिधा अई यां वन प्रोजेक्ट छे अने ट्रस्ट द्वारा ए प्रोजेक्ट माते आजे साइट लाख रूपियानों चेक ट्रस्ट द्वारा लाजिय सरकान अर्पण करवाम आवसे अपने विननती करिये कि जे चेक्षे ये त्यांगर अर्पण करे परियावर्णनों जतान आपने सव करिये चिये वड़ना व्रुक्ष्नों छोड़ अर्पण करवाम आवसे वड़लों चेने विश्वासनों प्रतिक मानवाम आवसे अने ये आजे माने मुख्यमंत्री शिने परियावर्णना जतन माटे अर्पण करवाम आवसे अब रसंगी आपने आटरश्णा प्रमोख अधर्णिय सुरेंदर भाई पटेले विनंती करिये कि स्वागत प्रवश्चन करें अजना विशिष्ट प्रसंग माटे मैं मैं माताजी ना उपाशक दुन्या भर्मा भारत नू नाम रुष्ट गर्णार अप्रा गुज्रात ना पनूता पुत्र श्री नरेंदर भाई मोदी नू हार्दिक स्वागत करूछू जैने गुज्रात ना विकास नी चिन्ता चे एवा मुख्य मंत्री भुपेंदर भाई पटेलनू पन हार्दिक स्वागत करूछू अईया पवित्र अद्रात्रा धामनी जैनी जवाबदारी छे एवा केविनेट मंत्री पुर्णेस भई इमोदीनू पन हो इस सार्दिक सागत करूछू विशिष्ट जा संतकर्ण या पदारी छे एमने पर नमन करूछू अईया अगर पार्लामिन मेंबरों मेंबर्स धारा सब्यों नीतिन भाई अन्नी आग्यावानों अन्ने आमंत्री तुझे आव्या छे परिशर्मा जग्या होची हो अन्ने कान आपने बहुत मर्याद इत्मा लोकों ने बोलायाता ये बधानों पन ही आगर हार दिक स्वागत करूछू आम मंदीर बहुत वर्षों जुनों पुरान होचे शक्तिपीड छे वर्षे लबक 12 करोड थी बे करोड लोकों अईया अगर दर्शनार्थे आवे छे मंदीर नू परिशर बहुत सांकुल होतु मंदीर पन जिर्णों थयल गई होतु मंदीर मा अवना जे पगत्या जे होई ए अनिवन अनिश्टीपता यात्र को ने बहुत तकलीप पड़े विये थी पवित्र आत्रा धामे अन्ना प्रजेक्ट आस्थमा लिदो अपड़े पगत्या बदा रेगूरर माची थी अपर स्टुरेशन सुद्धे ना वावी सो अने पछी उपर ना पांसो पगत्या पहरा व्योस्तित अने सरस्तिते इजीली चड़ीशका एज जातना करया वुद्या तलाव पासे जने के चेनी गार्डन ने व्योस्ता करी माची चोक पन थोड़ी व्योस्ता करी शे अनो लगबग 125 करण नो खर्चों थायो छे एमा पवित्र आत्रा धाम नूं सित्तर करणा कॉंट्रिबिशन से अने 30 ट्रका कॉंट्रिबिशन्स ट्रस्टनू छ छेले अमना जे पुर्ण दुविये बने शंदोश्वापे ते प्रवाणे अठ्वालिया पैदाज माची नू पन विस्तुति करण करवानू तेहां अगर पन पार्किंग नी सुविधा करवानी अने सुविधा माटे 38 करोड रुप्यानू अल्रेडी भजेट फार्यों चे आ मंदीर टोटली ट्रस्ट ना खर्चे थायू चे लगबग बार करोड रुप्यान खर्च थायू चे मंदी नी साथ साथे विजू पन करवानू जक नकी करवानू तो ट्रस्ट ये प्रवाने अहिए अगर जम वात्था ये प्रवाने परियावर ने ध्यानमा राखी आखा डुंगर मा केवी ते जने के चे ने ग्रीन थायू येनी चिंता करवा मते ट्रस्ट फोरेश्ट लखनों चैका पेशे दुद्या तलाव पासे अन्यक्षेत्र 500 लोको जमी सके जातों अन्यक्षेत्र अनि ये उपर यात्री रातरी रोकान करी शके ये पनी व्यवस्ता करी छे करवानी छे येनू पन कामकाज ओल्रडी शनू थाय रही हुँछे आ डुंगर नी लीचे परिक्रमा थाई याए ये उपर ये जन्यक्षे परिक्रमा करवा ये उटों रूट पन अमें करी राया चे पांसों पकतियां छे तकलिफ थाई छे गणाल पने इतला मटे छासिया तलाव थी उपर सी दू परिश्रमा उपर सी दू पर आवाई ये प्रवाने बेर लिफ्ट विश्री स्वेस्ट जन्जर्णी येनू पन आयो जन्चे ये पन टुक सम्वर मां सरू करवाना छे सेकंड रोपे पन जहने केचे ने अल्ड़ी येनू आयो जन्चे आम विवीत बदी वधारी विवस्ता थी शेके यातराव कुने श्रगवड परिया प्रावने चिंता सता करिये चे और करी रहा चे अगरते नू माताजी नू गौख जो जुनो तो एगजिट राखी मुकेचे येमा कोई फिरबार नती करेओ ए सिवाई बाकी नू बद्दूज तुम जो इसको होजो के बद्दूज नवेशन थाई हुचे परोध पर करवाने काराणे और आउ माताजी नू गौख राखी न करवा माटे नू अने यात्रकुना दर्शन बनना था ए जातनी जातनू माँ भधकाम करियुचे एमा आखु परिशन नू जही विकास सहोचे एने माटे पवित्राता धम नू मुटो स्वाकार मलेवचे हमने अमारा अर्किटेक जैस भई परेक शोमपुरा आशिश भई धिरन भई विरंद्र भई परेश भई पटेल अने आ लोकोनी सकत मैनत अमारा ट्रस्टी मुणनों सहकार अने अहिए ये लोकोना पन सहकार थी अने विशेश मात्रने मात्र माताजीनी अशिम कुरपाथिया थाई सक्यू छे एनो अमने आनन्न छे फरिवार आप सवनू स्वाकत करूँछू अर्शनी लाकनी परूँछू अने आवी नावी आपड़ा बधा लोकोना चनिक चने सुबेच आप रहशे एवी प्रात्ना करी इवरूँचू अस्तू खुब खुब आभार काका अवे आपड़े गुजरात ना लोक लाड़ी ला मुख्यमंत्री माने श्री भुपेंदर भई पटेले मिननती करिये के उद्वतन करे 51 सक्ती पीट पैकिना पवित्र यात्रादाम पावागडने आंगने आयोजीत नवनिर्मीत सुवन सिखरे अईत्यासी द्वजारोहन तेमाज विवीद विकास कारियों ना लोकारपन ना सुब उसरे आपनी सौनी वच्चे उपस्तीत सक्ती उपास्नाना परमाधक आराधक तेमत देशना तपश्वी और यस्वी वड़ा प्रदान आजने स्री नरेंदर भई मोधी साहिब राजियना प्रवाशन वाहन वहवार तथा मार्गमकान मंत्री स्री पुरुनेज भई मोधी श्री कालिका माताजी टेंपल ट्रश्टना अध्यक स्री सुरेंदर काका उपस्तीत सव सांसत सियो धारासब्य श्रियो परमाधनिय संतो महंतो ना चरणो मा वंदन स्री कालिका माताजी तरश्टना सव तरश्टी स्रीयो ताता स्रीयो तेमन उपस्ति सव भाई भक्तो भाईयों अने बहनो प्रेश्मीडियाना मित्रो सवने मारा नमस्कार प्राची नहित्यसिक तीर्दाम पावागड नो आजे आधुने कोप साथे विकास थयो छे देशना यसस्वी वड़ा प्रदा नहीं सक्तिनी बक्तिना प्रम पासक आधरने स्री नरेंद्रवाई ना हस्ते हा विकास कामोनी भेट पावागड धामने अरपन थाई रही छे हैमाई चैत्री यने आसो नवरात्री मातो माई भक्तो नो मोटो मोटा पाये इन्या धसारो होई छे पावागण धाम मा आवता स्रद्दाडवोनी सुवीधामा वदारो था एते माटे राज्य सरकारे रुप्या एक्सो एक्वीश करोणना खर्चे मंदीर परिसर्नों विस्तार करयो छे साथेज तडेटी ना माची विस्तार मा यात्रीकोने पूर्ती पायानी सवगल उपलब्द करावा माटे आवनार दीवशो मा रुप्या साड़त्रिस करोणना खर्चे काम हाद दरनार छे गुजरात मा आध्रनी स्री नरेंद्र भाईना मार्ग दर्शन मा प्रवाशन प्रवुत्रिने खूब वेग मलेो छे गुजरात नी पवीत्र भुमी पर अनेक प्रतिष्टित देवस्तानों छे तेना काराने आजे पिल्ग्रिमेज टूरिजमनों राज्यम मा मुटा पाए विकास थहो छे जारे प्रवाशोनी संख्या वदे त्यारे तेने अनुकुर सगवरताओ युक्त स्वच्छने सुन्दर यात्रदामों होई ते पन जरूरी छे राज्य सरकार यात्रिकों नी प्राहत्नाने परेतन बन्ängt सुगम बने ते माटे सतत प्रयत्न सील छे आना परिणा में गुजरातना यात्रादामों भाव्यue बनी रहा छे वड़ा प्रदांसी द्वारा यात्रा दामना विकास माटे सरू करवामा आवेली बारत सरकार नी प्रसादी योजना मा द्वार का सोमनाथ ने अंबाजी नो समावेश करता आ यात्रा दामोना विकास ने वदू वेग मलेो छे सोमनाथ दर्साने आवता या प्रवाशियो माटे आधुनिक सगवर्ता वाडा सरकीट आउस नू निर्मान करवामा विचे ताजे तरमा त्यनू लोकार पन मान्य वड़ा प्रदांसी नास्ते थयो छे हमबा जीमा सुवण जडित मंदीनी साथे 51 सक्तिपीट परिक्रमा पत तैयार थता यात्रीकोंने एकज थड़े 51 सक्तिपीटना दर्सानों लाब मरतो थयो छे रूप्या 61 करोड ना खर्चे निर्मान थहेला आ परिक्रमा पत हने लाइट एंड साउन्सों सरू थता यात्राडूनी शंक्यावमा मोटो वदारो जोवा मलेव छे पहला दर वर्से जारे 35,000 सर्दाडव आउता त्यारे मात्र त्राणज महिना मां डोड लाग सर्दाडव होए आनो लाब लिदो छे आधरनी वड़ा प्रदान सिन्नी प्रेहना थी माधुपूरा गेडना पवित्र मेडानू राज्यमा दर वर्से बारस सरकार द्वारा आयोजन थाई छे पुर्वत्तर भारत ने पस्चिम भारत ना सांस्कुरतिक अनुबंदन ने उजागर करता माधुपूरा ना आ वर्सना मेडानू उद्गाटन आधरने राश्टर पतिसी रामनात कोविंजी द्वारा को रोमा आवियोत। आ मेडा द्वारा राज्यना प्रवासन ने वेग मडवानी साथे एक भारत स्रेश्ट भारत नी वड़ा प्रदान सिनी नेम पन साकार थाई छे। आपने गुजरात ना तमाम यात्रा धामों ने स्वच राखों मेड़ा राखे। पोतानु यगदान आपीशू। महाकारी माताना कृपा आसे इस गुजरात पर अविरत वरस्ता रहे और गुजरात विकास नी रहे आगर ने आगर वत्तू रहे। प्राथना करी वीर्मों चु जय माता जी भारत माता की जय वंदे मात्रम जय जय कर भी गुजराँ खुब खुब बावार मुख्य मंत्री श्री आपड़े जयने साभड़ मां माटे आतोर ची एवा गुजरात ना पनोता पुत्र भारत माता ना सपोद यसा स्वीवड़ा बजान माने श्री नरेंद्र भाई ने विन्हेंति करो के आप और ने आवी ने उद्वधन करें बारत माता की बारत माता की कारेक्रम में उपस्थित गुजरात के लोग प्रियम मुक्य मंत्री श्री भुपेंद्र भाई पटेल कालिका माताजी मंदीक ट्रस्ट के प्रेसिदेंट से श्रींद्र भाई पटेल राज्य सरकार के मंत्री भाई पुर्णेश मोदी या उपस्तित सभी वरिष्ट पुज्य संतगण सभी सधालू साथी देवी और सर्जनों आज कई वर्षों के बाद पावागड माकाली के चरणों में आकर के कुछ पल बिताने का आशिरवाद प्राप्त करने का सोभागे मिला मेरे लिए जीवन की बड़ी धन्य पल है सपना जब संकल्प बन जाता है और संकल्प जब सिधी के रूप में नजर के सामने होता है तो इसका आनंद कितना हो सकता है इसकी आप कल्पना कर सकते हैं आज का ये पल मेरे अंतर मन को विशेश आनंद से भर देता है कल पना कर सकते हैं पाँच शताब्दी के बाद और आजहादी के 75 साल बीतने के बाद पाँच शताब्दी तक मा काली के शिखर पर धजा नहीं पहरी थी आज मा काली के शिखर पर धजाब्दी ये पल हमें प्रेरणा देती है उर्जा देती है और हमारी महान परंपर और संस्कृति के प्रति मा काली का ये शक्ति पीठ महा काली मंदीर अपने भव्य और दिव्य स्वरूप में हमारे सामने है शक्ति और साधना की यही विशेस्ता होती है गुप्त नवरात्री है लेकिन शक्ति सुप्त नहीं होती है जब स्रद्धा साधना और तपस्या फलिभूत होते हैं तो शक्ति अपने पूर्ण वैभव के साथ प्रगण हो जाती है पावागड में महाकाली के आशिरवाद से हम गुजरात और भारत की उसी शक्ति का प्राकट देख रहे हैं आज सदियों बाद महाकाली का यह मंदीर अपने विशार स्वरूप में हमारे सामने हमारे मस्तक को भी उचा कर देता है आज सदियों बाद पावागड मंदीर में एक बार फीर शिकर पर द्वज फहरा रहा है यह शिकर द्वज केवल हमारी आश्था और आध्यात्नव का ही प्रतिक नहीं है यह शिकर द्वज इस बाद का भी प्रतिक है कि सदियां बदलती है यूग बदलते हैं लेकिन आस्था का शिकर सास्वत रहता है भाई और भेनों आयो ध्या में आकर आपने देखा होगा भव्य राम मंदीर आकार ले रहा है काशी मैं विश्वनाद्धाम हो या फिर मेरे केदार बाबा का धाम हो आज भारत के आध्यात्मिक और सांस्कृतिक गवरों पुनरसापित हो रहे हैं आज नया भारत अपनी आधुनिक आकांख्षाओं के साथ साथ अपनी प्राचीन धरोहर को भी अपनी प्राचीन पहचान को भी उसी उमंग और उत्सा के साथ जी रहा है हर भारतिय उस पर गर्व कर रहा है हमारा ये आध्यात्मिक स्तल हमारी स्रद्धा के साथ साथ नई संभावनाओं के भी स्रोत बन रहे हैं पावागड में माकाली का मंदीर का पुना निर्मान हमारी इसी गवरव यात्रा का एक हिस्सा है मैं इस अवसर पर मा महाकाली के चर्णों में नमन करते हुए आप सभी को रदय से बहुत बहुत बधाई देता हूं आज का ये अवसर सबका साथ सबका विश्वास और सबका प्रयास का भी प्रतीख है साथ क्यों अभी मुझे माकाली मंदिर में द्वजार होन और पुजन अर्चन का सौभागी मिला है माकाली के दर्सन करते समय मैं सोच रहा था कि आज माकाली के चर्णों में आकर क्या मांगू माकाली का अश्रिवार लेकर इतिहास गवा है स्वामी विवेखानन जी माकाली के आश्रिवार लेकर के जन सेवा से प्रभू सेवा में लीन हो गए इसे मा मुझे भी आश्रिवाग दे कि मैं और अधिक उर्जा के साथ और अधिक त्याग और समर्पन के साथ देश के जन जन का सेवग बनकर उनकी सेवा करता रहूं मेरा जो भी सामर्थ है मेरे जीवन में जो भी कुछ पुन्य है वो मैं देश की माता और बहनों के कल्यान के लिए देश के लिए समर्पित करता रहूं गर्वी गुजरात इस समय इस गर्वी गुजरात की धर्ती से मा काली के चरणों से मैं देश की आजादी के अमरुत महोसों का भी समर्ण करता हूं साथियों गुजरात ने जितना योगदान देश की आजादी की लड़ाई में दिया है उतना ही योगदान देश की विकास में भी दिया है गर्वी गुजरात भारत के गर्व और शान का परियाए है गुजरात ने भारत के व्यापार का भी नेतुत्व किया और भारत के आध्यात्मता का भी उसे समरक्षित करने का पूरा प्रयास किया सद्यों के संगर्ष के बाद जब भारत आजाद हुआ तो हम गुलामी और अत्याचार की घावों से बड़े हुए थे हमारे सामने उस अपने अस्तीत्व को फिर से खड़ा करने की चुनोती उसको लेकर के हम खड़े थे लड़े थे भारत के इस सांस्कृतिक आजादी के शुरुवाद भी सर्दार साहब के नित्रुत्व में गुजराच से ही हुई थी सोमनाथ मंदिर का पुनर निर्माण राश के पुनर निर्माण के संकल्प के रूप में हमारे सामने आया पावागड और पंचमहाल आज सोमनाथ को उस परंपरा को आगे बढ़ा रहा है जिसलिए गुजराच को पुरे देश में पहचान दी थी आज जो द्वजा फ़राई गई है वो केवल महाकाली मंदिर की द्वजा नहीं है बलकि गुजराच और देश के सांस्कृतिक गवरोब की द्वजा भी है पंच महाल और गुजराच के लोगों ने सदियों से इस मंदिर की भव्यता के लिए प्रयास किये अब सोने से बढ़े कलेश के साथ इस मंदिर से जुड़ा वो सपना पूरा हुआ है आज पावागड़ और पंच महाल की तपस्या सिद्ध हुई है पंच महाल और शेत्र में पुनाना तो मुझे याद है आज की परंपरा मुझे उतना पता नहीं है लेकिन जो पुराना मैं जानता हूँ जब भी कोई शादी विवा होता था तो इस मंदिर में सबसे पहले भक्त आकर के शादी का जो निमंत्रन पत्र होता था वो मा के चर्णों में रख देता था और मुझे पता है उस समय तो जो यहाँ पुजारी और पंडित लोग हुआ करते थे वो शाम की आरती के समय दिन भर जितने ऐसे निमंत्रन आये हैं उसको पढ़कर के मा को सुनाते थे भक्ती भाव से सुनाते थे शुरेंद्र काका कह रहे हैं आज भी चल रहा है बाद में आशिरवाद में माता की तरफ से मंदीर से जिनोंने निमंत्रन भेजा है उसे उपहार भी जाता है कितना बड़ा सौब हाग है और प्रमपरा लंबे अर्शे से चली आ रही है लेकिन माता ने इस बार हम सबको आज सबसे बड़ा उपहार दिया है माता के दरबार का काया कल्प और द्वजारोहन मैं समझता हूँ हम भक्तों के लिए शक्ति उपाशकों के लिए इससे बड़ा उपहार क्या हो सकता है और मा के आशिरवाद के बिना ये संभोव भी कहा हो सकता है यहाँ स्रीकाली का मंदिर को लेकर जो कार्य हुए है उसमें एक खास बात और है महाकाली मंदिर का इतना भव्य स्वरूप दिया गया लेकिन इस पूरे काम में घर्बग्रू में मूल स्वरूप अक्षुन रखा गया इसे सेवा यग्यमें गुजरात सरकार पवित्र इत्रति आत्राविकात बौड अटरस के लोगों ने मिलकर काम किया मुझे बताया गया कि मंदिर परिशत की पूरी परिक्रमा के लिए अभी सुनंद्र भाई बता रहे थे दूदिया तालाव और छासिया तालाव को जोडने वाला एक परिक्रमा पद भी तैयार किया जाएगा यग्यशाला बोजन साला परियर टकों के लिए भक्त निवास और छासिया जिल से माताजी के मंदिर तक लिप्ट जैसी सुविधाएं इसका निर्मार भी किया जाएगा साथ ही माची के पास अतिजिग्रू और मटी लिवल पार्की का निर्मार भी होगा पहले यहाँ पहुंचने के लिए सुरत धालूओं को कई गंटे लग जाते थे सीडियों से चड़ना यात्रा की ठकावट कठिनाईयों से गुजरना पड़ता था पहले सीडिया भी कैसी थी जो पहले आये हैं उनको पता है उसको सीडि कह सके कि न कह सके यह हाल था लेकिन आज वो भी रचना अच्छी हो गई है अब मंदिर तक पहुंचने के लिए अच्छे पत्तर से अच्छी सीडिया बढ़ाई गई है सीडिया की उचाई भी जादा नहीं है बरेबर हिसाब से रखा है ताकि चड़ने वाले को दिक्कत ना हो पहले मंदिर परिशद में दो दर्जन लोग भी एक साथ नहीं पहुँच पाते थे आज सौसे से भी जादा लोग एक स्थाद यहां आ सकते हैं पुजा अच्छन कर सकते हैं बीड का दबाव कम हुआ है तो यात्रियों के लिए सुरक्षा भी बढ़ी है मंदिर परिशत के विस्तार से भगदर जैसी घटनाओं से भी बचा जा सके और हमें दिरंतर जागरुद रहना ही पड़ता है इसी जगा पे और अब तो इसके बाद सायद यात्रियों की संख्या बढ़ जाएगी हमें उन सारी विवस्ताओं की चिंता करते रहना पड़ेगा और मैं अभी से सभी काली भक्तों से प्रार्थना करता हूँ कि अनुशासन का पालन करना होगा क्योंकि कठीन जगा है कोई हाथ सा न हो जाए पहले कई बार हाथ से होते थे बड़ी चिंता सताती थी लेकिन मा के आशिरवाद से फिर गाड़ी चल परती थी मैं चाहूँगा हम उस अनुशासन का भी पालन करेंगे क्योंकि कठीन स्थान है उंचा स्थान है कठेनाईयों के बीच काम करना होता है तो हम जितना अनुशासन का पालन करेंगे यात्रा भी अच्छी होगी मा के आशिरवाद भी पाप्त होगे पाड़ी के उपर जो दुद्या तालाब है उसे भी डेवलब किया जा रहा है इस तालाब के चारों तरफ एक परिक्रमा सर्कुलर पत्त बनाया है इससे भी लोगों को काफी आसानी हुई है मा महा काली के चरणों में आकर हमें बार बार उनके आशिरवाद पाप्त करने के लिए का मंत्वाभावित उच्छों होता है लिकिन पहले पावगड की यात्रा इतनी कठीन थी कि लोग कहते थे कि कम से कम जीवन में एक बार माता के दर्शन हो जाए आज यहां बढ़ रही शुविधाओं ने मुश्किल दर्शनों को सुलब कर दिया है माताए, बहने, बुजूर्ग, बच्चे, युवा, दिव्यांग, हर कोई अब आसानी से मा के चरणों में आकर के अपने भक्ति का मा के प्रसाद का सहज लाब ले सकते हैं अभी मैं खुद भी यहां पहुँच ले के लिए टेकनोलोजी के माद्यम साया रॉप्पे के माद्यम साया रॉप्पे में न केवल यह यातर आसान की है बलकि रॉप्पे से पावागड की अद्भूत जो खुबसूरती है उसका आनंद भी मिलता है आज गुजरात में कई तीर्थ और परेटन सल ऐसे रॉप्पे से जुड रहे है पावागड सापुतारा अंबा जी घिनार में रॉप्पे होने से लोगों का काफी सहुलियत मिल रही है पावागड मांबा और सोमनात द्वारकेश की आशिरवाद से ही गुजरात गर्वी गुजरात बना है गुजरात के महान कभी नर्मत ने गुजरात की सांस्कृतिक महिमा का वरनन करते हुए लिखा है उत्तर मामा अंबा मात पूरब मा काली मात छे दक्षिन दिशामा करता रक्षा कुंतेश्वर महादेव ने सोमनात ने द्वारकेशे पस्चिम केरा देव छे सहायमा साक्षात जय जय गर्वी गुजरात आज गुजरात की यही पहचान आसमान छू रही है कभी नर्मत ले गर्वी गुजरात की पहचान के रूप में जिन सांस्कृतिक केंद्रों का नाम लिया है आज वो सभी तिर्थ एक नई विकास यात्रा पर आगे बढ़ रहे हैं आस्ता के साथ साथ तिर्थों और मंदुरों के विकास में आधुनिक तक्णी का इस्तेमाल किया जा रहा है सभी तिर्थों परियात्री सुविधाओं का विकास किया गया है गुजरात के तिर्थों में अब दिव्यता भी है शान्ती भी है समाधान भी है, संतोष भी है और इससे बड़ा सुख क्या हो सकता है अगर माता के ही मंदिरियों की बात करे शक्ती के सामर्थ की बात करे तो हम गुजरात के लोग इतने भागिवान रहे है और मा सक्ती की पूजा करने वाले भक्तों के लिए गुजरात में तो पूरा एक शक्ती चक्र है एक शक्ती रक्षा चक्र है गुजरात का रक्षव कवच के रूप में वो काम कर रहा है गुजरात के अलग-अलग शेत्रों में बिराजमान शक्ती रुपेन माताएं गुजरात का निरंतर आशिरवाद देती है और गुजरात की रक्षा करती है। उदर हमारे खोडल धाम, उदर वुम्या धाम, गिर्णार के उपर अंबा मां, अनेक माताएं हर कोने में हमें निरंतर आशिरवात है, यहनि हम कह सकते हैं कि हम पर एक शक्ति का आशिरवाद है, अंबा जी में गबर फुट हिल्स, अभी हमारे भुपेंदर भाई वर्णन कर रहे थे, 3D वीडियो प्रोजेक्शन बेपिंग की शुरुवात की गई है, साथ में महा आरती भी शुरू की गई है, केंदर की प्रसाद योजना के तहट गबर तीत का पुनरधार भी किया जा र है, कोटेश्वर महादेवं मंदीर, रिंचळ या महादेवं मंदीर जैसे पुन्न स्थानों का विकास भी किया जा रहा है, अभी कुछ समय पहले, मुझे सोमनाथ मंदिर में भी कई विकास कार्यों के लोकारपण का आउसर भी मिला था द्वारिका में भी घाटों यात्री सुविधाओं और मंदिरों के सवुद्र सवुद्री करने पर भी काम किया गया है पंच महाल के लोगों से मेरा आगर होगा बाहर से जो भी सर धालूं यहां दर्शन करने आए उनको आप अपने राज्य के इन सभी स्थानों पर जाने के लिए जरूर कहिएगा माधोपुर में जहां भगवान श्रीकर्ष्ण और रुक्मणी का विवाव आता वहां रुक्मणी मंदिर का पुनर्विकास भी किया जाएगा अभी एप्रिल के मेहने में जब अपुपेंद्रबाय ने बताया है हमारे राश्पती जी ने माधोपुर गेड मेले का उधार निकरके वो स्वयम यहां आये थे तिर्थों का ये विकास के बल आस्था के विकायत का विशय तक से हिस्थिमित नहीं है बलकि हमारे तिर्थ समाज की गतिशल्ता और राश की एक जुटा के भी एक बड़े महत्वपुर जीवन्त प्रतीक है इन तिर्थों और मंदिरों में आने वाले स्रध्धालू अपने साथ कई नए अवसर भी लेकर आते हैं किसी भी खेत्र में परियतन बढ़ता है तो रोजगार भी बढ़ता है इंफ्रस्टेक्टर का भी विकास होता है हमारे तिर्थ यात्रों को स्थानिय संस्कृति से तो परिचित करवाते ही है स्थानिय कला कौशल सिल्प का भी प्रचार पुसार होता है हम सभी इस बात के गवा है हमारा केवडिया वहां का हमारा एक तान अगर स्टेची अव्यूनिटी उसके बाद वहां परियतकों की जो संख्या बढ़ी है आज दुनिया में इसी तरह सुविधाएं बढ़ने के बार काशी विश्वनादाम और चारधाम यात्रा में भी सद्धालों के संख्या नित नए रिकॉर्ड मना रही है इस बार तो के दारनात में अभी तो कुशी सपता हुए है सारे रिकॉर्ड तोड़ दी है इतने यात्री वहां लाब बडोदा हो पंचमाल हो इस पूरा हमारा वनवासी पट्टा हो हमारे आदिवासी भाई बहन हो सबके जीवन में बहुत बड़ी ताकत भरने वाला है जो स्रद्धालू मंदिर में आएंगे वह यहां से विरासतवन भी जाएंगे विरासतवन प्रकूती परियावरन परंपर और आयुरुवेट जैसे विश्वम परदेश के लिए एक बड़ा आकर्शन और परिणा का केंद्र बन सकता है इसी तरह आर्के लोजिकल पार्क और पावागड किला के लिए भी आकर्शन बढ़ने वाला है विकास यह कारिया पंच महाल को देश में प्रमुक पर क्रुती भी है कलास संस्कृती भी है यहां एक और मा महाकाली का शक्ति पीठ है तो दूसरी और जैन मंदिर की दरोहर भी है यानि पावागड एक तरह से भारत के इत्यासिक विवित्ता के साथ सर्वधर्म संभाव का केंद्र रह रहा है युदेशकों ने चापानेर के किया हुआ है यहां पढ़ता हुआ पर्यटन यहां के पहचान को भी और मजबूत करेगा है पंच महाल में पर्यटन की संभावनाओं के साथ साथ यहां के युवाओं के लिए बड़ी संख्या में नए अवसर तयार होने वाले हैं हमारे आदिवासी भाई बहनों के विशे बैजोबावरा जैसे महान गायकों की धर्ति रहा है वो प्रतिवा आज भी यहां की मिट्टी में है जहां विरासत बन और सांतकुती मजबूत होती है वहाँ कला और प्रतिभावी पल्लवीत होती है हमें इस प्रतिभाव को भी उभारनाय नई पहचान भी दे दी है चांपानेर वो जगह है जहाँ साल 2006 में गुजरात का गवरो बढ़ाने वाली जोतिर गराम योजना की शुरुवात होई थी मैं जब मुख्यमंत्री बना तब लोग मुझे कहते थे साथ कम से कम शाम को खाना खाते समय बीजली मिले इतनी व्यवस्ता करो यही माकाली के चरणों में बैठ करके हमने जोतिर गाम योजना से गुजरात में और देश में पहली बार 24 गंटे घरों में बीजली पहुँचाने में सफलता प्राप्ता की थी और तब उस समय के हमारे राठपती स्री एपी जे अब्दुल कलाम जी उस कारकम में आये थे और उनके करकमलों से हमने उसको लाउंच किया था जोतिर गाम योजना ने गुजरात के विकास में गनाया अध्य जोड़ा इस योजना की वेज़े से गुजरात के पनुरुथान और विकास की जो हवा पावागड में बह रही है इसकी महग भी पूरे गुजरात और देश में पहुचेगी इसी भाव के साथ में महा काली के के चर्नों में एक बार फिर मेरा नमन करता हूं आप सभी को भी एक बार फिर बहुत-बहुत शुपकामण है देता हूं और आजे जारे मा काली ना चर्नों मा बी Deb От gehen गुजरात न विचार फलक अने अन्यराज्योंथी पांग मााकालिना भक्तों ने अं गिंत संख्या खुब सद्धा साते आई आवती हो इशे आज की सद्धा लुँने पर अनेक ने शुब कामना वाप resistant एक आफ हमाइ पूर्वजु जी आशा साते आवता हाता निरास्ति ने पांचा जता हाता आजे यह मना संथानों यह मना पूर्वजु में पण कई सक्षे कि आपे भले कश्ट बेठा होये हैं पड़ है युग बढ़ानों छे युग अनुग महाली पुरागावद इस आपना है नल्य गुजरात सरकारने व्पेंद्रभेना नेतृत्रुत्वम थाईला कामोंने दर्दैती व्रदधावुशूू। आप सबने खुप-खुप सुभेश आपोचू। खुप-खुप दन्यवाद। खुप-खुप आभाण प्रधान मंत्री ज्री। श्री काली का माता जे मंदरी ट्रस्ट ना निमंत्र ने मान राप आपी आप सो मानू बाव उपस्तित रह आपनो को आपार बीजी एक सुजना के प्रधान मंत्री श्री अहियां थी विदाय ने ले तया सुधी आपड़े आपड़ी जगा नहीं छोड़ी है